यही फोबिया है जिसमें लोगों को मेरर में देखने से डर लगता है और क्या आपको पता है कि दो जुड़वा बच्चों की हुने का जो सबसे लंबा टाइम इंटरोल है वो कितने दिन का है तो जानना है तो वीडियो के एंट तक बने रहे हैं और सुरू करते हैं ताक्ट नमबर वन क्या आपको पता है कि जो मरकरी और वीनस है यही दो एक ऐसे प्लाइनेट है जिनके पास खुद का मून नहीं है एक अमेजिंग पैक्ट नमबर टू को पता है प्लूटो इतना छोटा है कि जितनी यूनाइट इस्टेट की चोड़ाई है उसका आधा प्लूटो है आप इस इमेज को देख लिजिए आपको इसे खुदी पटा चल जाए थ। नमबर थ्री क्या आपको पता है कि हमारे मूँ में इतना शिलायवा एक दिन में प्रूडियोज होता है है वो एक साल में एक swimming pool भर सकता है और हमारा इतना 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 एक त्रिदू लीटर पर रेमारे मुई में सिलाइवा भूर्डि ऊता है और एक साल में चाह्त सो तीटर प्लाइवा वह वोज होता है और यह जिसको हो जाती है उसको मेरर में देखने से डर लगता है मतलग खुद का रिफ्लेक्शन देखने से डर लगता है और यह फोग्या बहुती डेंजरस है तो चलते हैं प्याक नंबर फाइस की तरफ तो दो जोड़ों बच्चों के होने का सबसे लंबा टाइम डिफ्रेंस कितने दिन का है जानना है तो रुकिए बताता हूं तो यह जो कहानी है वह आयर्लेंड में रहने वाली टैथी स्वार्श की मारिया जूंस का है जिसके दो ज मेरी है वह एमी एन के जन्म लेने के सतासी मतलब 87 देज के बाद पैदा हुई थी और इसका एकड़म करेक्ट एकड़म करेक्ट जो टाइम डिफ्रेंस है वह है 87 देज वन आर 45 मिनट और जो एमी आन है वह वन जून 2012 को पैदा हुई थी और जो केट मेरी है वह 27 अगस 2012 में पैदा हुई है तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और सब्सक्राइब पहले कीजिए और मैं अगली वीडियो में दिवाली के भारे में कुछ अन्नोन फैक्ट बताऊंगा जो मैं कोसिस करूंगा कि मैं ऐसे फैक्ट बताऊ जो आ किलते हैं अगली वीडियो में